हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ आप सब अच्छे होंगे और आपकी स्टडी बिल्कुल अच्छी चल रही होगी। तो आज के इस वीडियो में डिस्कस करेंगे BARC यानी कि भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर के 2023 के क्वेश्चंस के बारे में डिस्कस करेंगे, जो कि फीटर, टर्नर, वेल्डर के रहने वाले हैं। और ये सेट सेवन रहने वाला है। इसके पहले मैंने छः सेट दे रखा है, अगर आप लोगों ने नहीं देखा है तो जाकर देख सकते हैं, प्लेलिस्ट में इसका वीडियो आपको मिल जाएगा। और फ्रेंड्स, अगर आपको इस वीडियो का या फिर किसी भी वीडियो का अगर आपको फ्री pdf चाहिए तो आप हमारे टेलीग्राम को ज्वाइन कर सकते हैं। टेलीग्राम का लिंक आपको इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से जाकर ज्वाइन कर सकते हैं। ओके फ्रेंड्स, तो फ्रेंड्स अगर आपकी तैयारी पक्की होगी तो आपकी सिलेक्शन भी पक्की होगी। तो आइए अब स्टार्ट करते हैं। तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, नरम धातु की फाइलिंग करते समय फाइल दांत धातु के छोटे कणों से जम जाते हैं, फाइल को इससे साफ किया जाना चाहिए। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, यानी कि फाइल कार्ड का प्रयोग करके साफ करना चाहिए। अब जो इम्पोर्टेंट जो पॉइंट्स हैं उन सभी को डिस्कस कर लेते हैं। यहाँ से प्रश्न बनते हैं। तो फाइल कार्ड का प्रयोग करके फाइल को साफ किया जाता है। अगला है फाइल का कटिंग एक्शन, कट के प्रकार और दांतों की व्यवस्था, फाइल पर दांतों की व्यवस्था तथा फाइल के साइज और आकार पर निर्भर करती है। अगला, फाइलिंग करते समय जॉब को कुहनी के लेवल पर वाइस में बांधना चाहिए। अगला क्वेश्चन है question number second, knife edge रेती यानी कि नाइफ एज फाइल के क्रॉस सेक्शन का कोण होता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, यानी कि थर्टी डिग्री होता है। अब जो इंपॉर्टेंट जो पॉइंट्स हैं उन सभी को डिस्कस कर लेते हैं। यहाँ से प्रश्न पूछे जाते हैं। तो नाइफ एज रेती, नाइफ एज रेती का क्रॉस सेक्शन का जो कोण होता है वो थर्टी डिग्री होता है। अगला, इसका आकार चाकू की तरह होता है, नाम से ही पता चल रहा है नाइफ एज तो चाकू जैसा होगा। अगला, इसका बारीक किनारा दस डिग्री टेपर पर बना होता है। अगला है, इसका प्रयोग ग्रूव व स्लॉट के कोनों यानी कॉर्नर्स को साफ करने के लिए तथा चाबी घाट बनाने के लिए प्रयोग किया जाता है।
अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्ड, कौन सा टूल जॉब की सतह से आवश्यक धातु को हटाने के काम आता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी कि उपरोक्त दोनों, यानी कि फाइल भी और चीजल भी। और ये जो प्रश्न जो है वो 2017 में पूछा गया हुआ प्रश्न है। अब जो इंपॉर्टेंट जो पॉइंट्स उन सभी को डिस्कस कर लेते हैं। तो फाइल और चीजल दोनों जॉब की सतह से आवश्यक धातु को हटाता है। अगला है चीजल प्रायः किस चीज़ का बना हुआ होता है? तो हाई कार्बन स्टील का बनाया जाता है या फिर बना होता है। अगला है चीजल के द्वारा काटा हुआ भाग अधिक शुद्ध नहीं होता है। अगला है फाइल भी कटिंग टूल है, यानी कि जो फाइल है वो कैसा टूल है? तो कटिंग टूल है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर्थ, जब रेती को वर्कपीस की लंबी साइड के समानांतर चलाया जाता है तो उसे कहते हैं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, यानी कि लॉन्गिट्यूडनल फाइलिंग कहते हैं। और ये जो प्रश्न जो है वो 2018 में पूछा गया वो प्रश्न है। अब जो इंपॉर्टेंट जो पॉइंट्स है उन सभी को डिस्कस कर लेते हैं। तो रेती द्वारा जिस क्रिया से धातु को काटा जाता है उसे फाइलिंग कहते हैं। अगला है फाइलिंग करते समय निम्न बातों को ध्यान में रखना आवश्यक है। अगला है कार्य के अनुसार रेती का चयन करें। अगला है कार्य को वाइस में मजबूती से पकड़ें तथा उसकी ऊंचाई वाइस के जा से 3 से 8 एम एम के बीच होनी चाहिए। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फाइव, उस रेती का नाम क्या है जो चौड़ाई में समानांतर और मोटाई में टेपर होती है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, यानी कि हैंड फाइल। और ये जो प्रश्न जो है वो 2001 में पूछा गया हुआ प्रश्न है। अब जो इंपॉर्टेंट जो पॉइंट्स है उन सभी को डिस्कस कर लेते हैं। यहाँ से प्रश्न बनते हैं। तो हैंड फाइल चौड़ाई में समानांतर यानी कि समांतर और मोटाई में टेपर होती है। अगला है यह रेती चौड़ाई में समानांतर अर्थात हील से पॉइंट तक एक समान होती है, परंतु मोटाई में कुछ टेपर होती है। अगला है यह हमेशा डबल कट में ही बनाई जाती है, परंतु इसके एक एज पर दांत नहीं कटे होते हैं। अगला इसे सेफ एज रेती भी कहते हैं, किसको? तो हैंड फाइल को। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्स, फाइल को टेपर में क्यों बनाया जाता है?
तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, यानी कि तंग स्थानों पर फाइलिंग के लिए बनाया जाता है। और ये जो प्रश्न जो है वो 2014 में पूछा गया हुआ प्रश्न है। फ्रेंड्स, जितने भी सारे प्रीवियस ईयर जो क्वेश्चन है वो रिपीट होते हैं, इसलिए आप ये ना देखिए कि कौन से एग्जाम में पूछा गया हो, बस आप ये देखिए कि कौन से ईयर में पूछा गया हुआ प्रश्न है, क्योंकि ऐसा भी हो सकता है कि ये आपके एग्जाम में रिपीट हो, क्योंकि बहुत सारे जितने प्रीवियस ईयर जो क्वेश्चन हैं वो रिपीट होते ही होते हैं। ओके फ्रेंड्स, अब जो इम्पोर्टेंट जो पॉइंट्स हैं उन सभी को डिस्कस कर लेते हैं। तो फाइल को टेपर बनाया जाता है ताकि तंग स्थानों पर फाइलिंग कर सकें। अगला है, प्रायः 0.025 mm से 0.5 mm तक फाइलिंग अलाउंस रखा जाता है। जब रेती को वर्कपीस के लंबी साइड के समानांतर चलाया जाता है तो उसे क्या कहते हैं? तो लॉन्गिट्यूडनल फाइलिंग कहते हैं। अगला है, फाइल की जो हार्डनेस जो होती है वो 60 से 64 यानी कि 60 से 64 एच आर सी होती है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवन, किस फाइल द्वारा वी के आकार के खांचे काटे जाते हैं? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी कि ट्रायंगुलर फाइल के द्वारा। अब जो इंपॉर्टेंट जो पॉइंट्स हैं उन सभी को डिस्कस कर लेते हैं। तो इस रेती का मुख्य प्रयोग भी आकार के गुण बनाने, आयताकार, वर्गाकार या स्लॉट आदि बनाने के लिए किया जाता है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एट, लकड़ी काटने वाली आरी के दांतों को तेज करने के लिए निम्नलिखित रेती का प्रयोग किया जाता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, यानी कि त्रिभुजाकार रेती का प्रयोग किया जाता है। अब जो इंपॉर्टेंट जो पॉइंट्स हैं उन सभी को डिस्कस कर लेते हैं। तो यह रेती त्रिकोणीय होती है। अगला, इसका प्रत्येक कोण 60 डिग्री का होता है। अगला, इसे थ्री स्क्वायर फाइल भी कहते हैं। अगला, इसकी लंबाई का दो बटे तीन भाग समांतर होती है तथा एक बटे तीन भाग टेपर होता है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइन, कार्य वस्तु में अतिरिक्त वस्तु को किसका उपयोग कर, करते हुए निकाला जा सकता है?
तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी कि फाइल। यानी कि कार्य वस्तु में अतिरिक्त वस्तु को फाइल का उपयोग करते हुए निकाला जा सकता है। अब जो इम्पोर्टेंट जो पॉइंट्स हैं उन सभी को डिस्कस कर लेते हैं। तो फाइल एक प्रकार के कटिंग टूल है। अगला है, इसका प्रयोग करके अनावश्यक धातु को हटाया जाता है। अगला है, जिस क्रिया के द्वारा फाइल से धातु रगड़ा जाता है उसे फाइलिंग कहते हैं। अगला है, फाइलिंग के लिए अलाउंस भी कम रखा जाता है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टेन, रेस्प फाइल का उपयोग कहाँ किया जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, यानी कि लकड़ी चमड़े की फाइलिंग करने के लिए। और ये जो प्रश्न जो है वो 2014 में पूछा गया वो प्रश्न है। अब जो इम्पोर्टेंट जो पॉइंट्स हैं उन सभी को डिस्कस कर लेते हैं। तो इस प्रकार की फाइल के फेस पर दांते मोटे और उभरे हुए काटे जाते हैं। अगला है, इस कट वाली फाइल का अधिकतर प्रयोग लकड़ी, फाइबर, चमड़े, नर्म धातु को काटने के लिए किया जाता है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर इलेवन, यदि आप स्विच बोर्ड में एक छेद ड्रिल करना चाहते हैं तो आप एक कौन से मशीन का उपयोग करेंगे? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी कि हस्त ड्रिल मशीन का उपयोग करेंगे। और ये जो प्रश्न जो है वो 2019 में पूछा गया वह प्रश्न है। अब जो इंपॉर्टेंट जो पॉइंट्स उन सभी को डिस्कस कर लेते हैं। तो स्विच बोर्ड में छेद यानी कि ड्रिल करने के लिए हस्त ड्रिल मशीन यानी कि हैंड ड्रिल मशीन का प्रयोग करेंगे। अगला है, ड्रिलिंग मशीन का उपयोग आमतौर पर लोहा संबंधित निर्माण के कार्य, लकड़ी के काम, धातु के काम, मशीनी उपकरण निर्माण, भवन निर्माण के लिए किया जाता है। अगला, आमतौर पर इलेक्ट्रिक ड्रिलिंग मशीन जो हाथ से संचालित होते हैं ये ज़्यादा लोकप्रिय है। अगला है, इसमें एक बीट होता है जिसे हम ड्रिल बीट या रोटेटिंग टूल भी कहते हैं। अगला है, जो कि जो कि आमतौर पर हाई स्पीड स्टील से बना होता है।
अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, एक गोलाकार छिद्र में टैप द्वारा चूड़ी कर्तन की प्रक्रिया को क्या कहा जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी कि टैपिंग कहा जाता है। और ये जो प्रश्न जो है वो 2019 में पूछा गया वो प्रश्न है। अब जो इम्पोर्टेंट जो पॉइंट्स हैं उन सभी को डिस्कस कर लेते हैं, यहाँ से प्रश्न बनते हैं। तो एक गोलाकार छिद्र में टैप द्वारा चूड़ी काटने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? तो टैपिंग कहा जाता है। अगला है टैप, यह एक प्रकार का हैंड कटिंग टूल है। अगला है टैपिंग करने से पहले एक निश्चित साइज का होल ड्रिल द्वारा बनाया जाता है तथा इस होल को रिमर द्वारा रिमिंग की जाती है। अगला है इसके बाद इसके बाद इसमें टैप को चलाकर अंदरूनी चूड़ियाँ काटी जाती है। अगला है टैप हाई कार्बन स्टील या हाई स्पीड स्टील से बनाया जाता है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टीन, खरोचनी यानी कि स्क्राइबर का बिंदु कोण क्या होता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, यानी कि 12 डिग्री से 15 डिग्री होता है। और ये जो प्रश्न जो है वो 2019 में पूछा गया वो प्रश्न है। अब जो इंपॉर्टेंट जो पॉइंट्स हैं उन सभी को डिस्कस कर लेते हैं, यहाँ से प्रश्न बनते हैं। तो स्क्राइबर यानी कि खरोचनी का बिंदु कोण 12 से 15 डिग्री होता है। अगला है स्क्राइबर यानी कि खरोचनी किसी धातु पर लाइन खींचने के लिए स्क्राइबर का प्रयोग किया जाता है। अगला है स्क्राइबर यानी कि खरोचनी अधिकतर हाई कार्बन स्टील या टूल स्टील से बनाए जाते हैं। अगला है इसके दोनों सिरे नुकीले होते हैं। इसके सिरे या पॉइंट को पत्थर पर घिसकर 12 डिग्री से 15 डिग्री के कोण पर बनाया जाता है। अगला स्क्राइबर की जो लंबाई है वो 125 से 200 एम एम तथा मोटाई 3 से 5 एम एम रखी जाती है। अगला स्क्राइबर दो प्रकार के होते हैं, एक होता है सीधा स्क्राइबर, दूसरा होता है मुड़ा स्क्राइबर यानी कि बेंट स्क्राइबर। अगला अगला है स्क्राइबर एक मार्किंग टूल है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, निम्नलिखित में से कौन सा एम टेन टैप के लिए उपयुक्त ड्रिल आकार है?
तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, यानी कि 8.5 एम एम। और ये जो प्रश्न जो है वो 2019 में पूछा गया वो प्रश्न है। अब जो इंपॉर्टेंट जो पॉइंट्स हैं उन सभी को डिस्कस कर लेते हैं। यहाँ से प्रश्न बनते हैं। तो एम टेन टैप के लिए उपयुक्त ड्रिल साइज 8.5 एम एम होना चाहिए। अगला है टैप द्वारा किसी अंदरूनी बेलनाकार सतह पर चूड़ी यानी कि थ्रेड काटने के लिए प्रयोग किया जाता है। अगला है किसी जॉब पर टैपिंग प्रक्रिया करने से पहले उस पर ड्रिल से होल किया जाता है। अगला है यह होल टैप के साइज से छोटा होता है, परंतु यह होल टैप चूड़ियों के कोर डायमीटर से छोटा नहीं होना चाहिए। अगला है यदि होल कोर डायमीटर से अधिक बड़ा होगा तो चूड़ियों के क्रेस्ट पूरी ऊंचाई तक नहीं आ पाएंगे। अगला है इससे चूड़ियाँ इससे चूड़ियों की शक्ति जो है वो कम हो जाती है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, जब एक मुड़ा हुआ ड्रिल किसी वस्तु पर एक रुक्ष छिद्र बनाता है तो इसका फीड रेट यानी कि संभरण दर क्या होता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, यानी कि संभरण दर बहुत उच्च होता है, यानी कि फीड रेट जो है वो बहुत उच्च होता है। और ये जो प्रश्न जो है वो 2019 में पूछा गया वो प्रश्न है। अब जो इंपॉर्टेंट जो पॉइंट्स हैं उन सभी को डिस्कस कर लेते हैं। तो जब एक मुड़ा हुआ ड्रिल किसी वस्तु पर एक रफ यानी कि रुक्ष होल बनाता है तो संभरण दर यानी कि फीड रेट अच्छा होता है। अगला है संभरण दर यानी कि फीड रेट एक चक्कर में ड्रिल जितनी गहराई तक अंदर जाता है वही दूरी फीड रेट यानी कि यानी कि फीड दर यानी कि संभरण दर कहलाती है। अगला है एक चक्कर में चली गई दूरी ड्रिल के आकार प्रकार व काटे जाने वाली धातु पर निर्भर करता है। और एक बात यह भी है कि यदि ड्रिल का साइज छोटा है तो उसे कम फीड दी जाती है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, होनिंग का उपयोग किसके परिष्करण के लिए किया जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, यानी कि आंतरिक बेलनाकार सतह के परिष्करण के लिए किया जाता है। और ये जो प्रश्न जो है वो 2019 में पूछा गया वो प्रश्न है।
अब जो इंपॉर्टेंट जो पॉइंट्स उन सभी को डिस्कस कर लेते हैं। तो आंतरिक बेलनाकार सतह को फिनिश करने के लिए होनिंग का प्रयोग किया जाता है। अगला है, होनिंग एक अपघर्षक क्रिया है जिसका इस्तेमाल ज़्यादातर बोर और छिद्र रिम्ड और बाहरी बेलनाकार सतहों की घर्षण के लिए किया जाता है। अगला है, होनिंग वास्तव में एक कर्तन प्रचालन है और इसका उपयोग 0.25 mm से कम सामग्री को हटाने के लिए किया जाता है। अगला है, लेकिन कभी-कभी इसका उपयोग 3 mm तक भी निकालने के लिए किया जाता है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 17, निम्नलिखित में से कौन मशीन रिमिंग के साथ छिद्र रिमिंग के लिए कर्तन गति और फीड दर के चयन के लिए एक कारक नहीं है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी कि स्थिरता को, स्थिरता की कठोरता। और ये जो प्रश्न जो है वो 2019 में पूछा गया वो प्रश्न है। अब जो इंपॉर्टेंट जो पॉइंट्स हैं उन सभी को डिस्कस कर लेते हैं। तो स्थिरता की कठोरता रिमिंग के साथ छिद्र रिमिंग कटिंग और फीड दर का कारक नहीं है। अगला है रिमिंग का कटिंग स्पीड और फीड दर, फीड दर जॉब के मटेरियल पर निर्भर करता है। अगला रिमिंग प्रक्रिया, तो पहले से किए गए छिद्र यानी कि होल को बढ़ाकर उचित आकार में लाने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? तो रिमिंग कहते हैं। अगला है रिमिंग द्वारा किसी भी छिद्र यानी कि होल को 0.005 mm तक या प्लस 0.005 mm तक की शुद्धता में फिनिश किया जा सकता है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 18, बड़े बैच उत्पादन के लिए किस ड्रिल का उपयोग किया जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, यानी कि गैंग ड्रिल मशीन का उपयोग किया जाता है। और ये जो प्रश्न जो है वो 2019 में पूछा गया वो प्रश्न है। अब जो इंपॉर्टेंट जो पॉइंट्स है उन सभी को डिस्कस कर लेते हैं। तो बड़े बैच उत्पादन के लिए गैंग ड्रिल का प्रयोग करते हैं, इसका प्रयोग मास प्रोडक्शन में किया जाता है। अगला है, इस मशीन में प्रत्येक स्पिंडल को अलग-अलग अथवा एक साथ चलाया जा सकता है और प्रत्येक स्पिंडल की स्पीड व फीड को घटाया बढ़ाया जा सकता है। अगला है, गैंग ड्रिल मशीन पर एक लंबा वर्किंग टेबल होता है। अगला है, जिसे इच्छा अनुसार ऊपर नीचे किया जा सकता है। अगला है, इस मशीन का प्रयोग बहु उत्पादन के लिए किया जा, जा सकता है या फिर किया जाता है।
अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 19, एक समतल रेती का अनुप्रस्थ काट क्या है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए यानी कि आयताकार। और ये जो प्रश्न जो है वो 2019 में पूछा गया वो प्रश्न है। अब जो इंपॉर्टेंट जो पॉइंट्स उन सभी को डिस्कस कर लेते हैं। तो एक समतल रेती यानी कि फाइल का अनुप्रस्थ काट आयताकार होता है। अगला है रेती यानी कि फाइल। तो रेती अलग अलग प्रकार में निर्मित होती है, विभिन्न आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए श्रेणीबद्ध होती है। अगला है अलग अलग आकार की सामान्य रेती यानी कि फाइल होती है। कौन कौन सा होता है? तो एक होता है यानी फर्स्ट समतल रेती यानी कि फ्लैट फाइल, दूसरा हस्त रेती यानी कि हैंड फाइल, तीसरा क्या है तो वर्गाकार रेती यानी जिसको स्क्वायर फाइल कहते हैं। अगला है गोल रेती यानी कि राउंड फाइल, अर्ध गोल रेती यानी कि हाफ राउंड फाइल। अगला है त्रिकोणीय रेती यानी कि ट्रायंगुलर फाइल। अगला है नाइफ धार रेती यानी कि नाइफ एज फाइल। अगला है फाइल यानी कि रेती के भाग कौन कौन से होते हैं? तो एक होता है टैंग होता है, एक फेरूल होता है, एक शोल्डर होता है, एक हील होता है, एक फेस होता है, एक कटिंग एज होता है, एक टीप होता है, एक पॉइंट होते हैं। यानी कि ये सभी फाइल के यानी कि रेती के भाग के नाम दिए गए हैं। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 20, एक प्लेट छेद के पास विपरीत होती है जब, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी यानी कि छेद एक दूसरे के पास होते हैं। और ये जो प्रश्न जो है वो 2019 में पूछा गया वो प्रश्न है। अब आइए जो इंपॉर्टेंट जो पॉइंट्स हैं उन सभी को डिस्कस कर लेते हैं, यहाँ से ये प्रश्न जो है वो क्लियर हो जाएगा। तो एक प्लेट छेद के पास विपरीत होती है जब छेद एक दूसरे के पास होते हैं। अगला है ड्रिल से किए गए छेद यानी कि होल को ड्रिलिंग कहते हैं। अगला है ड्रिलिंग एक काटने की प्रक्रिया है जो ठोस सामग्री में गोलाकार क्रॉस सेक्शन में छेद यानी कि होल को काटने के लिए ड्रिल बीट का उपयोग करते हैं। अगला है ड्रिल बीट को वर्कपीस के खिलाफ दबाया जाता है और प्रति मिनट सेकेंडों से हजारों क्रांतियों की दर से घुमाया जाता है। अगला है ड्रिल बीट जो होता है वो हाई स्पीड स्टील का बना होता है या फिर बनाया जाता है।
तो फ्रेंड्स, आज के लिए इतना ही। वीडियो कैसा लगा? अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं ताकि कोई भी नोटिफिकेशन हो उसका मैसेज आपके पास सबसे पहले पहुंचे। और फ्रेंड्स, अगर आपको इस वीडियो का या फिर किसी भी वीडियो का फ्री pdf चाहिए तो आप हमारे टेलीग्राम को ज्वाइन कर सकते हैं। टेलीग्राम का लिंक आपको इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से जाकर ज्वाइन कर सकते हैं। और अभी तक आप लोगों ने खजाने वाले वीडियो को नहीं देखा है तो जाकर देख सकते हैं, क्योंकि यहाँ से कम से कम पाँच से छः प्रश्न जो है वो तो ऐसे ही ऐसे ही यहाँ से डायरेक्टली देखने को मिलेंगे आपको, और अधिक से अधिक ज़्यादा से ज़्यादा प्रश्न पूछा जा सकता है। इसीलिए इस वाले वीडियो को देखना बिल्कुल भी ना भूलें, ये सभी ट्रेडों के लिए है। Okay friends, thanks for watching.